हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes, इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन का जो पहला वीडियो था, थोड़ा सा मतलब मॉर्निंग टाइप अर्ली यहाँ पे मॉर्निंग आया था, तो आप ज़रूर इस वीडियो को देख लेना। एक ऐसा पॉइंट है जिसके चलते बाजार में डिस्टर्बेंस हो सकता है, तो ज़रूर उस वीडियो को भी आप मतलब चाहो तो देख सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले कुछ ऐसे स्टॉक्स के बारे में जो कि हायर लेवल से बहुत ही अच्छे खासे हम लोग को नीचे आते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। आप सभी लोगों को पता है कि यहाँ पे मार्केट में जब कोई भी स्टॉक यहाँ पे नीचे आता है तो उसके बारे में बातचीत बंद हो जाती है, एंड जो स्टॉक बहुत ही अच्छी तरीके से लगातार भाग रहा है उससे रिलेटेड ज़्यादा चर्चाएँ, ज़्यादा वीडियोस आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं। सो, यहाँ पे जो मैं स्टॉक्स आपके सामने रखने वाला हूँ वो वो स्टॉक्स है दोस्तों कि अगर आपके पास है एंड अगर वो मतलब नीचे गिर रहे हैं तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे लोग डर जाते हैं। डर क्यों जाते हैं? क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि जिसके पास क्लैरिटी नहीं है, उसको नहीं पता है कि वो बिजनेस क्या है, वो तो डरेगा ही डरेगा। वो और नीचे गिरेगा तो खुश नहीं होगा कि अरे मुझे कंपनी सस्ते दाम में मिल रही करके। मैंने कितने सारे वीडियोस बनाए हैं कि गिरावट के पीछे की वजह अगर आपके पास है तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है कि क्यों गिर रहा है, कोई फ्रॉड है, नहीं है सर, फ्रॉड तो नहीं है, आ, कोई मैनेजमेंट ने कुछ गड़बड़ की वैसा भी नहीं है, कुछ ऐसा मतलब आ, कोई कंपनी किसी ऐसी चीज़ में फंस गई नहीं, वैसा भी नहीं है, तो नीचे क्यों आ रहा है? एक नॉर्मल साइकिल के चलते नीचे आ रहा है, तो कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। कौन सा स्टॉक ऐसा है जो अमर है? अमर है मतलब हमेशा शुरुआत से लेकर अभी तक ऐसा ही चल रहा है, कोई भी नहीं है। हर एक स्टॉक में आप लोगों को एक गिरावट वाला फेज देखने को मिलेगा ही मिलेगा, मतलब गारंटेड है ये। अगर आप किसी भी स्टॉक को लेके आओ, जैसे कि अगर मैं बात करूं अभी कौन सा स्टॉक हमेशा के लिए ऊपर चल रहा है, जैसे कि फाइन ऑर्गेनिक चल रहा है, वरुण बेवरेजेस की बात करें, वीबीएल की बात चल रहा है ना टॉप पे, लिख लेना, वो भी आने वाले समय में 20-30% नीचे आएगा आएगा, राइट। तो ये इसका अर्थ ये नहीं कि वो खराब हो गए करके, कभी ना कभी तो उनको भी आराम करना ही पड़ेगा ना, तो वो चीज़ आपको समझनी है, यहाँ पे आनी चाहिए। तो अभी जो स्टॉक्स है ना दोस्तों जो मैं आपके सामने यहाँ पे रखने वाला हूँ, तो उनमें डरने की जरूरत नहीं। अगर आपके पास है तो आप चाहो तो यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हो। मैं कोई रिकमेंडेशन तो नहीं दे रहा हूँ क्योंकि पैसा आपका है तो डिसीजन भी आप ही का यहाँ पे होना चाहिए। एंड अगर आपको खरीदना भी है तो एक पॉइंट मैं आपको ज़रूर कहना चाहूँगा कि रिजल्ट चल रहे हैं, रिजल्ट देखने के बाद ही डिसीजन ले लेना। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने स्टॉक खरीद लिया मान लीजिए एंड रिजल्ट यहाँ पे आ गया एंड रिजल्ट के चलते कमेंट्री कुछ नेगेटिव आ गई एंड इसके चलते स्टॉक और 10% गिर गया, तो वो स्टॉक गंदा नहीं है, मैं पहले ही बोल देता हूँ, कंपनी बहुत बढ़िया है ये जितने भी है करके, बट फिर भी आपको वो और नीचे मिल सकता था। तो इस बे-, बेटर ऑप्शन यही है कि आप रिजल्ट देखकर डिसीजन ले लो एंड अच्छा रिजल्ट आ गया तो अच्छी बात है, यहाँ पे आप चाहो तो मतलब आपको बाइंग के लिए एक रीज़न मिल गया। तो चलिए कौन कौन से वो कंपनीज है वो देख लेते हैं along with the few reasons.
सो, सबसे पहले तो दोस्तों पिडिलाइट इंडस्ट्री, ये तो कंपनी हम लोगों ने कितने लोअर लेवल पे देखी थी एंड आज आप लोग देख सकते हैं कितने हायर लेवल पे। एंड कोई भी आपको ये ब्लाइंडली सजेस्ट कर सकता है क्योंकि कंपनी है ही ऐसी, कंपनी ने खुद का नाम इतना बड़ा बना ही लिया है, राइट। क्योंकि जैसे मैंने आप लोगों को बोला ना कि कुछ लोगों के कमेंट्स आते रहते जो कि बहुत ही ज़बरदस्त कमेंट होते हैं, सर अगर आप बोलते हो कि इनके नंबर्स अगर अच्छे नहीं आते फिर भी आप बोलते हो कि खरीदो करके, देखिए ये कंपनी ने अपना नाम बड़ा बनाया है। मैं आपको इसके चलते बेस्ट क्रिकेट का एग्जाम्पल बार बार देते रहता हूँ। क्या बड़ा प्लेयर अगर कोई है क्रिकेट का, जैसे कि हम लोग मान लेते हैं चलो विराट कोहली है, विराट कोहली जीरो जीरो लगातार आउट हो जाए फिर भी आप सभी लोगों को पता था कि वर्ल्ड कप के लिए वो सिलेक्ट होने ही वाले थे। रोहित शर्मा की बात करें, परफॉर्मेंस अच्छा दे ना दे हर किसी को पता है वो सिलेक्ट होने वाले थे। तो वैसे ही है दोस्तों कि ये कंपनियां यहाँ पे इतनी बड़ी बन चुकी है कि उनका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा है। जो मैंने क्रिकेट का भी एग्जाम्पल दिया वो क्यों दिया कि ये जो बड़े प्लेयर्स हैं इनका एवरेज प्लेयर ट्रैक रिकॉर्ड बहुत कमाल का रहता है। ये एक छोटे से शॉर्ट टर्म के लिए परेशान हो सकते हैं, बट अगर आप इनका लंबा चार्ट पैटर्न खोल के देखोगे ना पाँच साल का, तो 200% के रिटर्न, 300% के रिटर्न। डोंट फॉरगेट इस पाँच साल में कोविड भी था और हज़ारों चीज़ें थी, बट स्टिल वो आज भी 200-300% के रिटर्न्स दे रहे हैं। सो ये क्रिकेट के एग्जाम्पल से मैं यही बताने की कोशिश कर रहा हूँ, अगर कोई नया प्लेयर रहेगा वो थोड़ा बहुत भी परफॉर्मेंस नहीं करेगा सीधा टीम से बाहर, तो वो होते हैं usually micro cap small cap type की कंपनीज, राइट। वहाँ पे अगर कुछ नहीं हुआ तो फटाक से 40 50 60% गिरावट, तो ये डर वाली बात होती है। बट ये जो बड़े प्लेयर्स हैं ये बहुत पुराने समय से खेल रहे हैं और हर किसी को पता है कि बिजनेस हमेशा टॉप लेवल पे नहीं होता है, कभी ना कभी वो साइकिल है, कभी ना कभी थोड़ा सा डाउनफॉल आएगा ही आएगा, बट इनके पास इतना एक्सपीरियंस है कि वो इन चीज़ों से उठकर आगे बढ़ते हैं। इसीलिए तो आप इनका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देख सकते हो क्या कमाल का परफॉर्मेंस यहाँ पे रहता है, राइट। हालांकि पेशेंस होना चाहिए, जिसके पास पेशेंस नहीं उसको तो सोना भी दो वो भी वो लॉस में बेच के ही आएगा। सो ये तो एक एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे दे दिया। अभी फटाफट बाकी स्टॉक्स कवर कर लेते हैं। एल टी टी एस, अभी एल टी टी एस तो देखा गया ये तो I T sector का है, हाँ तो क्या हुआ, आईटी सेक्टर सर नीचे चल रहे हैं, हाँ तो क्या हुआ, तो थोड़ी ना खत्म हो गया करके, ये हमेशा दस्तूर है बाजार का। 2018 में ऑटो सेक्टर क्या खत्म हो गया क्या, वो टेम्पररी नीचे था, आज तो auto sector one of the best sector है। आईटी सेक्टर वापस रिकवर करेगा। वैसे अगर हम लोग यहाँ पे देखें फार्मा सेक्टर, फार्मा सेक्टर में भी अच्छा खासा फॉल देखने को मिला है, कोई बात नहीं, ये कोर सेक्टर से दोस्तों, ये हमेशा साइकिल की तरह चलते रहते हैं। अगर आप लंबी अवधि की पारी लेकर चलोगे ना तो आपका पैसा बनेगा ही बनेगा। एंड एल टी टी एस में ब्लाइंडली जाके निवेश मत करना, अभी तो इनके नंबर्स आने वाले हैं, सो नंबर्स देखो और आगे बढ़ो। इनका तो मतलब क्लाइंट बेस बहुत बड़ा रहता है, तो ज़रूर यहाँ पे आप देख सकते हो। आप, अगर आप मतलब देखोगे ना एक साल का परफॉर्मेंस सर काहे का अच्छा 25% डाउन, और प्रॉपरली अगर मैं कैलकुलेट करके देखूँ 6000 से यहाँ तक तो लगभग लगभग 40% डाउन, तो काहे का अच्छा। तो दोस्तों अगेन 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 आप शॉर्ट टर्म देख लिया, शॉर्ट टर्म देखोगे तो ऐसा ही होगा ना कि ये प्लेयर इतना बड़ा है, क्या इतना बड़ा है, इसने तो 40-50 सेंचुरी में गया, आज तो जीरो पे आउट हो गया, अरे रोज़ थोड़ी ना चलता है। तो वैसा ही है, चलो पाँच साल का डेटा लगा दो आपके सामने, इतना गिरावट के बावजूद 337% की रिटर्न। तो लंबी पिक्चर देखनी आनी चाहिए। मैंने हर वीडियो में आप लोगों को कहा है कि जो बिग पिक्चर देख सकता है ना वो मार्केट में अच्छा कमा सकता है, और जो छोटा-छोटा पिक्चर देखता रहेगा ना वो हमेशा डिस्टर्ब रहेगा, राइट। सो यहाँ पे एल टी टी एस की भी बात करें, डरने की जरूरत नहीं है, आपके पास जरूर कंटिन्यू करना। एल एंड टी ग्रुप की कंपनी है, मैनेजमेंट के बारे में तो विचार करने की भी जरूरत नहीं है आपको, इतना बढ़िया मैनेजमेंट रहता है।
नेक्स्ट बात करेंगे फार्मा सेक्टर। अभी फार्मा भी अगर देखा गया तो साइकिल की तरह थोड़ा अच्छा करा था, अभी नीचे आ रहे, कोविड में अच्छा कमा लिया। डॉक्टर लाल पाथ लैब, सर ये कंपनी कैसी है? अच्छी कंपनी है। अगर हम लोग यहाँ पे रेगुलर चेकअप की बात करें तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस, पर ये भी सर 34% डाउन है, तो अच्छी बात है ना। तो आपको अच्छे अच्छे कंपनी नीचे मिल रहे हैं। इसका भी कहानी देखोगे तो 165% के रिटर्न्स अगर टोटल अगर हम लोग यहाँ पे देखें कब से, यहाँ पे 2015 से लेके अभी तक, सो यहाँ पे अच्छा है, पर मतलब 5 साल का भी डेटा अगर आप लोग देखोगे तो आप लोगों को 200% के रिटर्न्स। तो यही चीज़ आप लोगों को समझ में यहाँ पे आनी चाहिए। ये वाला जो फेज़ है ना वो हर किसी स्टॉक में आएगा, कभी आईटी में आएगा, कभी फार्मा में आएगा, कभी केमिकल में भी आएगा। केमिकल अच्छा कर रहे हैं ना, केमिकल में भी आएगा, कोई बात नहीं, हर कोई छूटने वाला नहीं है, राइट। ऑटो अच्छा कर रहा है ना, वापस ऑटो में भी ये आएगा। बैंक्स तो फ्लैट चल रहे, बैंक्स में भी ऐसी गिरावट हर किसी सेक्टर में आएगा। तो आप हर सेक्टर से इधर उधर भागते रहोगे तो बड़ा पैसा कैसे बनाओगे? इसलिए तो बोला जाता है कि सेक्टर वाइज भी डाइवर्सिफिकेशन करके रखो। कभी आईटी चलेगा तो कभी फार्मा चलेगा, कभी ऑटो चलेगा तो कभी केमिकल चलेगा। सभी एक साथ नहीं चलते, सभी एक साथ चल रहे तो समझ लेना वो बुल रन है, राइट। एंड वो जल्द यहाँ पे मतलब क्या आप लोगों को अच्छे खासे रिटर्न भी दे सकता है, बट उसकी पॉसिबिलिटीज कम होती है। सो डॉक्टर लाल पाथ लैब भी अगर आपके पास है, अच्छी कंपनी है, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनी, शॉर्ट टर्म की अगर बात करें वो तो रहता है। डीवीज लैब, सर डीवीज लैब को क्या हुआ है? डीवीज लैब की एक ही बात है दोस्तों, इनका मैनेजमेंट इतना अच्छा है ना कि ये मतलब ज़्यादा ही बोलते हैं ना, ट्रांसपेरेंसी दिखा देते हैं। अभी जो सच है वो सीधा बोल देते हैं कि यहाँ पे अभी हम लोग गाइडलाइंस नहीं दे सकते, अनसर्टेनिटी है करके स्टॉक सीधा गिर गया। आप लोगों को याद भी होगा, अगर एक साल का मैं चार्ट पैटर्न ओपन कर दूं, ये देखिए बीच में ये ज़बरदस्त गिरा था। क्यों गिरा था? कोई फ्रॉड नहीं आया, मैनेजमेंट ने ट्रांसपेरेंसी दिखा दी जो कुछ भी है। तो ये एक अच्छी बात है यहाँ पे। तो अभी डिवीज लैब भी क्या खराब हो गया, क्या नीचे आ गया, तो ऐसी बात नहीं है। आप देखो 5 साल का डेटा, कहानी चेंज हो जाती है। तो कहानी घूम फिर कर कहाँ पे आती है कि लंबी पारी खेलोगे तो आपका रिटर्न बनेगा, शॉर्ट टर्म के लिए रहोगे तो बहुत मुश्किलें यहाँ पे हो सकती है। सो बने रहिए लंबी अवधि के लिए अच्छा खासा। इसलिए बोलता हूँ कि एवरेज यहाँ पे स्टॉक मार्केट में इनकम टैक्स के हिसाब से लॉन्ग टर्म एक साल के लिए बोला जाता है, बट एक्चुअल में अगर देखा गया, अगर आप स्टॉक मार्केट में आ रहे हो, मिनिमम मिनिमम मेरे हिसाब से तो आपने 5 साल होल्ड करना ही चाहिए, क्योंकि 5 साल में जो भी स्टॉक रहता है वो सारे सर, सर्कल रहते हैं, उसमें से वो गुजर कर आपको अच्छे रिटर्न ही यहाँ पे देता है। सो डिवीज लैब भी अगर आपके पास है, कोई चिंता की, इतनी इतनी पुरानी कंपनी है दोस्तों, राइट, नीचे आ गया इसलिए ये नहीं कि वो खराब हो गया करके, इतना ब्यूटीफुल कंपनी, फार्मा सेक्टर में ऐसी कंपनीज मिलते नहीं है, राइट। सो जरूर बने रहिए, कोई डरने की बात नहीं। Then info as, info as भी कमाल की है, नौकरी कंपनी सर, तो फिर इतने ऊपर से नीचे कैसे आए, सेम वही कहानी यहाँ पे सर 46% ये गिर गया। तो ठीक है, यहाँ पे जैसे मैंने आप लोगों को बताया था लॉन्ग टर्म में अगर देखोगे तो अच्छे रिटर्न्स रहेंगे। तो यही बात बताना चाहूँगा दोस्तों, कोई भी कंपनी अगर आप देखोगे तो लॉन्ग टर्म में बढ़िया ही रिटर्न बनाते हैं, जो जिसका बिजनेस अच्छा है। अभी इन्फो एज की बात करें, सब कुछ ये डॉट कॉम वाले बिजनेस है। डॉट कॉम मतलब यहाँ पे Jeevan Saathi dot com, Shiksha dot com, Naukri dot com, ninety nine acres dot com. And अभी का जो ज़माना है वो इंटरनेट वाला ही है, तो अच्छा खासा कमाई इनका हम लोगों को आने वाले समय में भी देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सो ज़रूर आप चाहो तो इसके ऊपर भी फोकस यहाँ पे बना के रख सकते हो।
नेक्स्ट बात करेंगे Deepak nitrate. Yes, Deepak nitrate तो मतलब बाप रे बाप, आज भी मतलब आप देखोगे हम लोगों ने तो इसको 200-300 के आसपास देखा था, राइट। आज भी प्लेलिस्ट में वीडियो पड़ा हुआ है एंड उसके बाद आप लोग देख सकते हैं कि ये कितना 3000 के भी ऊपर गया था। अभी तो ठीक है, करेक्शन के बाद थोड़ा नीचे आ गया, वो तो चलता रहता है। तो अभी दीपक नाइट्रेट भी खराब हो गया क्या? हर एक स्टॉक खराब ही हो गया, ये सारे जो मैं नाम ले रहा हूँ, क्यों? क्योंकि सर ये नीचे आ गया तो फिर सभी मतलब सब कुछ ही बेचकर चलना पड़ेगा। इसका भी लॉन्ग टर्म का डेटा ओपन कर लूँ तो ये तो कहानी कुछ और ही बयां करती है, हज़ार हज़ार परसेंट की रिटर्न। सो बड़े रिटर्न्स चाहिए ना, एक बहुत ही ईजी हम लोगों को, अ, यहाँ पे, अ, यहाँ पे एक, अ, मैसेज मिल रहा है, अच्छे कंपनी में लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करो, आपको बड़ा रिटर्न मिल जाएगा, राइट। आप छो-, मतलब बोलते हैं ना, ये बात को हमेशा मतलब नोट करके रख लेना, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूँ। आप बड़ा पैसा शेयर को बेचकर नहीं कर सकते, आप बड़ा पैसा शेयर को होल्ड कर कर ही बना सकते हैं। नोट करके रख लेना, इंपॉर्टेंट पॉइंट बोल रहा हूँ, कभी-कभी ऐसे पॉइंट्स बोल देता हूँ। अगेन बोल रहा हूँ कि बड़ा पैसा अगर आपको बनाना है तो शेयर को होल्ड करके बनेगा, बेच बेच कर नहीं बनेगा। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे पैसा लगाते हैं, नो डाउट 1 लाख का पैसा है, यहाँ पे 2 लाख हो गया, अच्छी बात है, इसमें कोई बुरी बात नहीं है, बट वो खुश हो जाते हैं और वो बेच देते हैं, ठीक है ना, 1 लाख ही कमाया, इसको अगर आपको 10 लाख कमाना है तो वो तुरंत बेचकर कुछ नहीं होने वाला है, आपको होल्ड करना पड़ेगा। एंड उसके जर्नी में बहुत बार ये 2 लाख का वापस 1.5 लाख आएगा, 1.5 लाख वापस 2.5 लाख जाएगा, 2.5 लाख वापस 2 लाख आएगा, फिर 5 लाख जाएगा, फिर 4 लाख आएगा, ऐसी सिचुएशन चलती रहती है। बट जो लोग रोज़ पोर्टफोलियो देखते हैं फिर वो इस सिचुएशन को हैंडल नहीं कर पाते और फिर वो क्या बोलते हैं, अरे चलो जाने दो, जो हाथ में आ रहा है वो तो ले लेते हैं और भाग जाते हैं, राइट। तो वो छोटा पैसा ही बन जाता है उनका, बड़ा पैसा नहीं बनता है। टाटा कंज्यूमर, ये भी कमाल की कंपनी है, अगर आपके पास जरूर बने रही है, यहाँ पे कोई डरने की बात यहाँ पे नहीं है, अच्छा बिजनेस यहाँ पे कंपनी यहाँ पे कर रही है। इसका भी 5 साल का डेटा देखोगे, हर किसी कंपनी का देखोगे, अच्छा बिजनेस ही आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। और कुछ लोग कमेंट सेक्शन में बोलते हैं सर लॉन्ग टर्म में तो स्टॉक ऊपर ही जाएगा। अगर आपको ये बात पता है तो बने रहिए लॉन्ग टर्म में। यही तो बात मैं आप लोगों को कब से यहाँ पे बोल रहा हूँ। इतने बड़े-बड़े इन्वेस्टर लॉन्ग टर्म में ही होल्ड करते रहते हैं, वो शॉर्ट टर्म का नहीं चिंता कर लेते हैं। विजय केडिया सर थोड़ी ना देख रहे हैं कि यहाँ पे कल क्या हो रहा है परसों क्या हो रहा है, लगा दिया 100 करोड़, क्यों? लॉन्ग टर्म के लिए। वो चेक नहीं करेंगे कि 2 दिन के बाद क्या हो रहा है करके, वो उनको पता है, वो आगे की सोच रहे हैं एंड उनका पैसा वो आगे के हिसाब से ग्रो करने की बात यहाँ पे कर रहे हैं। तो ये मैसेज हम लोग को बड़े इन्वेस्टर से भी सीखने को और देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो आशा करता हूँ ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे lectures आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।